और फ़र भिलाई से है जापत नागरिक्ता संचुतन कानूर और नेशनल रेश्टर आफ सिटिजन के खिलाफ कॉंग्रिस ने समिधान बचाओ रैली की जिसमें भूपेश बखेल समयत कई मंतियों ने शिर्कत की सासी रैली में छात लोकलाकार ट्रेड यूनियन खिलारी भी शामिल हुए और इस मौके पर सियम बखेल ने के इंडर सरकार पर जूट बोलने का आरूप लगाया उन्होंने कहा कि CAA और NRC से देश का भला होने वाला नहीं हैं हर देशवासी को अपनी नार्गता साबित करने होगी लेकिन देश के प्रधान मंत्री और गहे मंत्री जू और प्रधान मंत्री जी कहते हैं अभी तो केबनेर में नहीं है इसका ड्राट भी ने बना जूट बोल रहे हैं अनी साजी जूट बोल रहे हैं नरे अनमोदी जी जूट बोल रहे हैं मुख्य मंत्री बुपेश बगहिल नर्षी और यहां से मार्च किया जाएगा मुख्य मंत्री बूपेश बगहिल से बाgen तषित करते हैं ऐनर्षी को लेकर के प्रधान मंत्री ने भार्षन दिया था जिसमें उन्हांने कहा था अनर्षी लागून नहीं होगा अभी भी चिंसा है इनार्षी बात कि उसे घोषना पत्र में इनार्षी है तो सवाल इस बात का सच कौन बोल रहा है नरेंग मोदी जी बोल रहे हैं कि हमी साजी बोल रहे हैं एक और चीज कि आपने जहरखंट का जिक्र किया लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या ऐसा हो सकता है कि जो पूरे देश लोगसबा यह लोगसबा बहारान रिकार्ड जो बात कही है और भारती जन्ता पार्टी घोषना पत्र में जो बाते हैं उसको इस परस्ट करना चाहिए कि कौन सी बात सही है अचा एक और सवाल जारखंड चुनाव में जो सितिया है आपकी पार्टी सरकार बनाने जा रही है और आपने खुब वहाँ पे जा करके धान की चर्चा की राहूल गांदी ने धान की चर्चा की यह माना जाए कि CAA और NRC को लेकर के जो स्टैंड है उसको भी जन्ता निकारिच किया क्योंकि जब बिल पास हुआ तो पांचे फेस का इलेक्शन बचा हुआ तो वह तो सुरू से का रहे थे NRC लागू करने के बाद फर्स फेस से भी बोल रहे थे तो वहां के जंदर ना नका जाए यहां जो तमाम रहलियों में मिश्चा कहते हैं NRC को लेकर के वह बात सही है कैमरामेन श्याम के साथ भिलाई से रुपेश कुटा जिसका आई रोजन सम्वेदान बचाओ और समयती कर रही है NRC और NRC को लेकर के एक तरफ भारत माता के नारे के साथ यह कारिशन का आप JNU से हैं आप लोगों का प्रदर्शन है NRC पर प्धान मंत्री का कहना है कि NRC जो है लागू नहीं होगी अपर लागू कर एक लागू करने का पूरा पूरा अंतर तो कह रहे हैं कि उनकी बात पर भरोसा नहीं होगा बरोसा नहीं है आज देखें जहां भी वालन्स हुआ है जहां भी मौते मतलब काफी मौते हुई हैं वो सारी सरकार बीजटी वाली सरकार बीजटी स्केट जहां पर रूल कर रही है वही सरकार है चाहिए इस तरफ कॉंगरेस के तमाम नेता है मुख्यमंतरी भूपेश बगहल भी आएंगे देख सकते हैं कि तमाम ज कॉंगरेस के नेता यहां पर पहुच चुके हैं मुख्यमंतरी भूपेश बगल थोड़ी देर के बात पहुच जाएंगे